इतनी ज़्यादा निगेटिविटी आ गई है, मैं थोड़ा पॉजिटिविटी की ओर ले चलता हूँ बात को। केरल जैसे स्टेट में बीजेपी दो सीटों पर लगातार लीड कर रही है और वो दोनों सीट बड़ी ही वी I P seat है। तो ऐसा नहीं है कि बीजेपी ठीक है, दस साल की एंटी इनकम्बेंसी होती है, यहाँ तो पाँच साल में लोग भगा देते हैं सरकारों को, ये तो दस साल के बाद ये इलेक्शन लड़ रहे थे, तो यहाँ एंटी इनकम्बेंसी झेल रही है। लेकिन केरल में जिस तरह से बीजेपी ने अपनी जगह बनाई है, आपने अभी बताया स्टेट में उड़ीसा इनके हाथ आया, टीडीपी में ये साथ गए, तो ऐसा नहीं है कहीं पर माइनस हो रहा है तो कहीं प्लस हो रहा है। लेकिन हाँ, एक बात हम लोग को याद रखना चाहिए, मैं एक मैं नहीं, ये ठीक है, लेकिन एक बात आपको याद रखना चाहिए, अटल बिहारी वाजपेयी की एक पंक्ति है कि हम जीतते हैं तो स्थिर रहते हैं और हारते हैं तो सीखते हैं, और वही पार्टी है।
लेकिन राकेश रमन जी, माइनस ज्यादा हो गया है प्लस के मुकाबले।
और अमित शाह और नरेंद्र मोदी में भी ये ताकत है कि ये जब हारते हैं तो वाकई में सीखते हैं। लेकिन खैर अभी तो परिणाम आने हैं और फिर भी अगर सरकार बन जा रही है। अब यहाँ पर हमारा ये था कि चूँकि इतने काम हुए हैं, आज भारत की पोजीशन मैं आपको बताऊं, दो हज़ार चौदह में इंडिया की, आपको मैं फॉरेन रिजर्व केवल बता रहा हूँ कि तीन सौ बारह या तीन सौ चौदह अरब डॉलर था, जो आज दस सालों में छह सौ इकतालीस अरब डॉलर से ज़्यादा हो चुका है। भारत बहुत सारे इंटरनेशनल पैरामीटर में बहुत आगे आ चुका है, पॉजिटिव रेटिंग भारत को मिला है। आपके साथ अमेरिका फ्री ट्रेड करना चाहता है, ये भारत के साथ कभी नहीं हुआ था। और अगर इस बार, अभी तक तो चुनाव चल रहे हैं, काउंटिंग हो रही है, अगर ये परिणाम nda के फेवर में नहीं आते हैं तो शायद भारत के तरक्की के ऊपर भी ब्रेक लग सकता है, ये मेरा कहना है।
बिल्कुल, राकेश जी वापस लौटेंगे। श्रीकांत जी भी हमारे साथ में स्टूडियो में मौजूद हैं। श्रीकांत जी, आप किस तरीके से देखते हैं पांच राज्य जिसमें कि बीजेपी को जीत दिलाते हैं, उन्हीं राज्यों में बीजेपी थोड़ा बहुत पीछे जा रही है, ऐसे में आपको क्या लगता है, ऐसा क्या वजह रही?
थोड़ा नहीं, बहुत पीछे जा रही है मुझे लगता है। पैंतीस की जगह बत्तीस आ गए, मतलब जो ट्रेंड कर रहे थे यूपी में आप। दूसरा ये है, देखिए विकास के मॉडल से चुनाव नहीं जीते जाते।
हम्म
अगर विकास के मॉडल से चुनाव जीते जाते तो मुझे लगता है अखिलेश यादव ने उत्तर प्रदेश में अच्छा खासा काम किया था, इसमें कोई दो राय नहीं है। तमिलनाडु, आप आंध्रा में चंद्रबाबू नायडू ने बहुत विकास किया था, लेकिन चंद्रबाबू नायडू अब आए हैं दस साल झेलने के बाद, और अखिलेश यादव दस साल से वनवास काट रहे हैं। देखिए, आप जब तक जनता की जनता की नब्ज नहीं पकड़ेंगे, खाली विकास विकास पेट नहीं भरता है ना।
हम्म
आप कितना एक्सप्रेसवे बना लीजिए, जनता को उससे फायदा क्या मिलेगा? सीधी बात है ना। आप एक्सप्रेसवे बना लीजिए, रोजी रोजगार, और रोजगार आज भी आदमी सरकारी नौकरी ढूंढ रहा है महाराज।
तो सरकारी नौकरी नहीं है, रोजगार नहीं है, पेपर लीक है। और दूसरा ये है, माफी के साथ मैं कहना चाहूँ,
श्रीकांत जी, वो तो लगातार ही कह रहे थे ना कि आप रोजगार लेने वाले नहीं बल्कि देने वाले बनिए। हम स्टार्टअप्स की योजना लगातार वो कह रहे थे कि मुद्रा लोन योजना को हमने बढ़ा दिया कि जिससे कि जो युवा है वो अपने अपने यानी कि स्वावलंबी बने, वो निर्भर ना रहे सरकारी नौकरी पर।
ये परसेप्शन का खेल है ना।
हम्म
आप, मैं कह रहा हूं किसी को बताइए मत कि साहब चार किलोमीटर दौड़ना है और ले जाकर उसको सड़क पर खड़ा कर दीजिए। अब उसे ये नहीं पता कि उसे आगे दौड़ना है कि पीछे दौड़ना है, लेफ्ट भागना है कि राइट भागना है। आप कितना स्वरोजगार देंगे जब आप किसी का माइंडसेट नहीं चेंज करेंगे। आप मुद्रा लोन दे दीजिए, वो खा के पचा जाएगा, एन पी ए हो जाएगा। तो आप जब तक माइंडसेट नहीं करेंगे, माइंड चेंज नहीं करेंगे तो कुछ नहीं होगा। दूसरा सबसे महत्वपूर्ण है, माफ कीजिएगा, मुझे लगता है कि इंडी गठबंधन ने मुस्लिम वोट बैंक तो उनके साथ एक मुश्त जुड़ा रहा, बाकी वोट बैंक उन्होंने बहुत बेहतर तरीके से अपने साथ जोड़ा।
श्रीकांत जी, यहाँ पर ना इस बार का मुद्दा, अब आपने जब मुस्लिमों की बात छेड़ी, यहाँ पर आरक्षण का मुद्दा बड़ा गरमाया था।
जी हम्म
मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का भी बयान आया कि मैं ये जो संविधान से खिलवाड़ की बात कर रहे हैं, कोई भी खिलवाड़ नहीं होगा, जिसका जो भी यहाँ पर अगर आरक्षण मिल रहा है उसको उतना आरक्षण मिलेगा। तो आपको क्या लगता है जिन, हाँ बिल्कुल
ये तीसरे फेज में आके हुआ है काउंटर,
हम्म
बिल्कुल, और जिस तरीके से आपने अभी जिक्र किया है कि जो मुस्लिम वोटर्स है पूरी तरीके से उनको साधने की कोशिश की गई, और जिस तरीके से इस बार वोट प्रतिशत भी गिरा है, इसको लेकर जब हमने सेकंड फेज से ऊपर हम गए हैं, उस दौरान बीजेपी की बात करें तो कार्यकर्ता भी मतलब हर एक स्तर पर ऊपर उठने की कोशिश की गई है। वहीं अगर विपक्ष की मैं बात करूं, विपक्ष भी ऊपर उठता हुआ नजर आए।
हम्म
तो कुल मिलाकर जब दो चरण के बाद हमने सातों चरण देखे हैं, आरक्षण का मुद्दा उठा, क्या आपको लगता है क्या यहीं पर खेल बिगड़ा और बना है?
साफ तौर पर एक और चीज ऐड कर देती हूँ मैं, जैसा कि हमारे सहयोगी पंकज ने भी कहा, साफ तौर पर ये कहा कि आपका आरक्षण लेकर, ओ बी सी का आरक्षण लेकर, आदिवासी का आरक्षण लेकर, एस टी एस सी का आरक्षण लेकर ये मुस्लिमों को दे देंगे।
यहाँ पे खेल बिगड़ गया।
उसके बाद पंकज, हमने देखा कि तीसरे चरण के बाद से जो मुस्लिम वोटर्स हैं वो घरों से बड़ी संख्या में निकले, तो क्या आपको लगता है कि ये अगेंस्ट गया बीजेपी के?
हाँ बिल्कुल गया। और दूसरा ये है, बीजेपी को सोचना पड़ेगा और नरेंद्र मोदी को सोचना पड़ेगा कि मेरे मित्र अब्बास के यहाँ मैं रोटी खाता था, अब्बास के साथ मैं घूमने जाता था, गिल्ली डंडा खेलता था।
हम्म
तो बीजेपी को भी सोचना पड़ेगा कि मात्र चार प्रतिशत मुस्लिम वोट बैंक आपके साथ खड़ा है, चौरासी उधर खड़ा है, और आप जो आपका कट्टर वोट बैंक है, यानी कि जो आपके साथ फुट सोल्जर्स है, आप आप चार साल तीन सौ दिन केवल मुस्लिमों के लिए सोचते हैं, सर्वजन हिताय सर्वजन सुखाय सोचते हैं, सबका विकास, और पांच दिन आप हिंदू मुस्लिम करते हैं।
हम्म
यानी कि चार साल तीन सौ दिन आप उन कट्टर हिंदुओं के बारे में या फिर जो आपका वोट बैंक है जो आपको बत्तीस तक भी ला रहा है, आप उसके बारे में नहीं सोचते हैं। तो मुझे लगता है कि होश के नाखून लेने चाहिए, जागना चाहिए और ये सोचना चाहिए कि अगर मुस्लिम तुष्टिकरण जो कांग्रेस करती थी पिछले दस सालों में बीजेपी ने वो बहुत बड़े पैमाने पर किया है, फिर भी कुछ नहीं मिला ना, सिफर रहे।
हम्म
तो ना आप हिंदुओं में रहे ना मुसलमान में, आप बीच में रह गए। तो ये ये बीजेपी को सोचना चाहिए।
और बिल्कुल श्रीकांत जी, ये बीच वाला जो फॉर्मूला रहा है ये गड़बड़ाता चला गया।
हम्म।
वापस आऊंगी श्रीकांत जी।
जी।
राकेश जी, आपको क्या लगता है, क्या जिस तरीके की बयानबाजी चली है, क्या एक जो वोटर्स है उनको बीजेपी पूरे तरीके से नहीं साध पाई है और यही वजह रही है कि पीछे खिसकती जा रही है? क्योंकि उत्तर प्रदेश में अस्सी का लक्ष्य रखना और चालीस पर आना, रुझान यही अभी तक बता रहे हैं, तो आपको क्या लगता है इस वक्त?
और बड़ी चीज, एक और चीज ऐड कर सक, कर देती हूँ पंकज, जैसा कि आपने जिक्र किया, और कहीं ना कहीं अब कुछ साल बाद विधानसभा के भी चुनाव उत्तर प्रदेश में होने
देखिए मैं आ,
हम्म
वाले हैं, क्या इससे भी वो इफेक्ट होगा, प्रभावित होगा?
देखिए पहले तो आप ये समझिए कि मुस्लिम कैसे वोट करता है। हम लोग ये कह रहे हैं कि प्रधानमंत्री ने वो तुष्टिकरण किए नहीं किए, मुस्लिम वोट करता है अपने इंटरनेशनल कॉल पे।
हम्म।
और एक बात हम लोगों को ज़रूर चर्चा करनी चाहिए कि भारत में नरेंद्र मोदी के सत्ता से हटाने के लिए एक अमेरिका का अरबपति पागल जॉर्ज सोरोस आठ हज़ार करोड़ रुपया भारत में इन्वेस्ट करने की बात खुलेआम प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कर चुका है।
हम्म।
<coughs> सॉरी। और हम लोगों ने देखा है कि सोशल मीडिया पर एकाएक कांग्रेस के लिए वेब पैदा किए गए। ये यूं ही नहीं हुआ है, हम लोग जाने अनजाने में उस वेब में भी बहे हैं। हाँ, यहाँ पर मोदी की गलती, प्रधानमंत्री की गलती, देश की सत्ता की गलती है कि उसको ये काउंटर नहीं कर सके। ये सबसे बड़ी बात है। ये केवल हमारे, आप देखिए एक बार राहुल गांधी पकड़े गए थे एयरपोर्ट पर सुबह सुबह, कहाँ से आ रहे हैं? तो उज्बेकिस्तान से आ रहे हैं। उज्बेकिस्तान क्या करने गए थे? तो ये आज से नहीं, मेरे पास आठ महीने पहले से ये खबर था कि इस बार का मुसलमान कांग्रेस को वोट करेगा।
हम्म
और इनको ये भी इंस्ट्रक्शन था कि जो आपको हर हालत में कांग्रेस को करना है, ये नहीं करना है कि यहाँ कांग्रेस नहीं है तो नहीं करेंगे। और यही कारण हुआ कि कांग्रेस के साथ नहीं चाहते हुए भी सारे छोटे छोटे दल ने गठबंधन की। इसके अंदर में बहुत सारे खेल हुए हैं और इसके अंतर्राष्ट्रीय साजिशों को भी हमको पकड़ना होगा। और आप लोग बहुत देर से पेपर लीक की बात कर रहे थे,
हम्म
जी।
पेपर लीक तो कांग्रेस के राज में सबसे ज़्यादा हुआ, लेकिन मैं वही बता रहा हूँ सबसे ज़्यादा हुआ है।
हर राज्य, हर हर सत्ता की बात है ये।
नहीं, यूपी में जो हुआ उस पर योगी ने ज़बरदस्त कार्रवाई की, लेकिन राजस्थान में जो हुए थे उस पर आज तक कार्रवाई हुई तो बता दें।
हम्म।
लेकिन कहाँ गलती हुई, भाजपा इसको बिल्टअप नहीं कर पाती है नैरेटिव,
हम्म। हम्म।
हम्म
ये है प्रॉब्लम भाजपा की।
जी।
ये बहुत सारी बातों पर आक्रामक नहीं होती है जहां होना चाहिए, और यही सब आज इनको भारी पड़ रहा है। हालांकि अभी अंतिम परिणाम आने तक हमें और इंतजार कर नहीं
अब तो तस्वीर साफ हो गई है।
तस्वीर साफ हो गई महाराज, कब
<laughs>
ठीक है।
तक सोचिएगा।
राकेश जी, अब तो तस, तस्वीर भी साफ हो गई है, अब तो सीट भी हम बता रहे हैं अपने दर्शकों के कि कौन कहां से जीता हुआ है। अब रुझान का वक्त खत्म हो गया है, अब परिणाम का वक्त आ गया है।
नहीं, वो एक बात और इसमें जोड़ दूं कि जिस तरह से राहुल गांधी ने परिवारवादी तो किया, जाति का बात किया, जाति की बात की, उस चीज़ को केवल प्रधानमंत्री काउंटर करते रहे, बाकी लोग चुपचाप बैठे हुए थे।
जी हम्म हम्म
ये सब कमियां रही है भाजपा की।
हम्म।